हेलो स्टूडेंट्स, लास्ट वीडियो में हम लोगों ने CHAPTER 13 का अपना कवरअप किया था अबाउट द क्लोरोफिल। आज हम लोग आगे स्टडी करते हैं अबाउट द फोटोसिंथेटिक पिगमेंट, जो हमने लास्ट टॉपिक में अपने कवरअप किए थे कि फोटोसिंथेटिक पिगमेंट जो है वो बेसिकली थ्री टाइप्स के अपने होते हैं। फर्स्ट वन आपको दिख रहा है क्लोरोफिल है। सेकंड हम लोगों ने जो किया था कैटेगरी वो है कैरोटिनॉइड्स, और थर्ड वन जो कैटेगरी अपनी आती है इसके अंदर वो है फाइकोबिलिन्स की। ठीक है, तो सबसे पहले हम लोग स्टडी करते हैं अबाउट द क्लोरोफिल। क्लोरोफिल जो है इसको पीजे पेटलियर एंड जेबी केवेंटॉव ने 1818 में डिस्कवर किया था, और हेनरी डेट्रोटेक जो थे इन्होंने 1837 के अंदर ये एस्टैब्लिश किया था, मतलब ये फाइंड आउट किया था कि क्लोरोफिल की जो है फोटोसिंथेसिस के अंदर क्या इंपॉर्टेंस है, कैसे वो टेक ओवर करता है। ठीक है, उसके बाद नेक्स्ट थ्री साइंटिस्ट के आपको नेम दिख रहे हैं, और विल्स्टर, एस्टॉल एंड हैंस फिशर। इन्होंने भी इस इसके बारे में स्टडी किया। बेसिकली इन्होंने स्टडी किया किसके लिए, इनके स्ट्रक्चर के बारे में कि डिफरेंट टाइप की क्लोरोफिल जो है उनका क्या स्ट्रक्चर है, उसके बेसिस के ऊपर इन्होंने कुछ ये स्ट्रक्चर्स जो हैं वो डिफाइन आउट किए थे। इनके बाद भी और साइंटिस्ट आए थे, उन्होंने भी कुछ इनके अंदर चेंजेस करे। तो देखते हैं कौन-कौन से हैं इसके अंदर। सबसे पहले हमारा आता है क्लोरोफिल ए। क्लोरोफिल ए का जो फॉर्मूला है, इस फॉर्मूले के अंदर आप देख सकते हैं कि कार्बन के 55 मॉलिक्यूल्स हैं, हाइड्रोजन के 72 हैं, ऑक्सीजन के 5, नाइट्रोजन 4 एंड मैग्नीशियम सिंगल है। ये हमने कल भी किया था कि मैग्नीशियम जो होता है क्या होता है, वो सेंट्रली प्लेस्ड आयन है हमारा, जो सेंटर में प्लेस्ड होता है। ठीक है, बेसिकली इसके अंदर हम लोगों ने क्या किया था कि साइड चेन जो है, जो कि सेकंड नंबर की होती है, वहाँ पे क्या प्रेजेंट होता है अपना सी एच थ्री, और ये यूनिवर्सली सभी प्लांट्स के अंदर जो है प्रेजेंट होता है। उसके बाद नेक्स्ट अगर हम लोग देखते हैं तो वो हमारा आता है क्लोरोफिल बी। क्लोरोफिल बी और क्लोरोफिल ए में माइन्यूट डिफरेंस आता है। ये देखिए हाइड्रोजन के यहाँ पे 72 मॉलिक्यूल्स हैं क्लोरोफिल ए में, क्लोरोफिल बी के अंदर हाइड्रोजन के 70 मॉलिक्यूल्स हैं, ऑक्सीजन के 5 मॉलिक्यूल्स होते हैं क्लोरोफिल ए में, और क्लोरोफिल बी के अंदर ऑक्सीजन के 6 मॉलिक्यूल है। बाकी सब सेम है। सेकंड और डिफ-, दूसरा डिफरेंस क्या आ जाएगा इसके बेसिक स्ट्रक्चर के अंदर, ये यहाँ पे आपको दिख रहा है कि सेकंड हम लोगों ने जो सेकंड इसकी पायरोलिक रिंग जो थी उसके अंदर क्लोरोफिल ए में हमने किया था कि ये सी एच थ्री प्रेजेंट होता है, और क्लोरोफिल बी के अंदर हमने किया था सी एच ओ, जो हमारा एसीटोनिक ग्रुप है वो इसके अंदर प्रेजेंट होता है। ये ग्रीन एल्गी के, ये बेसिकली जो है ग्रीन एल्गी के अंदर प्रेजेंट होता है और हमारे हायर प्लांट्स के अंदर भी प्रेजेंट होता है। उसके बाद नेक्स्ट हम लोग देखते हैं क्लोरोफिल सी। क्लोरोफिल सी जो है it is not very common as A and B, specially brown algae जो होती हैं हमारी उनके अंदर प्रेजेंट होता है। क्लोरोफिल डी ये भी रेयर है, इतना ज़्यादा कॉमन नहीं है, ये प्रेजेंट होता है किसके अंदर, रेड एल्गी के अंदर। और आप लोगों ने एक और प्रॉपर्टी कर रखी है कि जो हमारे बैक्टीरिया जो होते हैं they have a property of chemosynthesis as well as some have the capacity of photosynthesis. तो उनका जो बैक्टीरिया के अंदर जो क्लोरोफिल होता है that is called as the bacteriochlorophyll, और उसके अंदर भी सेंट्रल मेटल आयन क्या होगी हमारी, मैग्नीशियम होगी। अब हम लोग देखते हैं, स्टडी करते हैं अबाउट द कैरोटिनॉइड्स। ठीक है, कैरोटिनॉइड्स जो हैं, सेकंड पॉइंट हमारा हम स्टार्ट करते हैं यहाँ पे, वो है कैरोटिनॉइड्स। इसकी मैं कोई क्लिपिंग नहीं ले रही हूँ इसलिए थोड़ा सा ध्यान से देखें। कैरोटिनॉइड्स जो हैं बेसिकली ये कलर कौन सा प्रोवाइड करेंगे, ये प्रोवाइड करते हैं येलो एंड ऑरेंज कलर। ठीक है, या तो येलो शेड होगी या फिर थोड़ी सी ऑरेंज शेड जो है वो इनके अंदर बेसिकली आती है। और इनको हम लोग जो हैं क्लोरोफिल के अलावा एक और कंपोनेंट हमने किया था जिसको हम लोगों ने नाम दिया था क्रोमोप्लास्ट, ये उसके अंदर फॉल करते हैं उस कैटेगरी के अंदर। ठीक है, क्रोमोप्लास्ट क्या थे, these are the colour structure of plastid other than green, green colour को छोड़ के जो भी कलर स्ट्रक्चर प्रेजेंट होते हैं। और इनके बेसिकली जो हैं दो ग्रुप्स होते हैं हमारे इसके अंदर, तो वो कौन-कौन से ग्रुप्स होते हैं। फर्स्ट जो ग्रुप होता है इसके अंदर उसको हम नाम देते हैं कैरोटीन। ठीक है, और कैरोटीन का फॉर्मूला होता है C forty H fifty six. ठीक है, उसके बाद सेकंड इसके अंदर होते हैं जेंथोफिल। ठीक है, सेकंड कौन सा हो गया, जेंथोफिल। इनका फॉर्मूला होता है C forty H fifty six and O two. ठीक है, ये इनका फॉर्मूला है। अगर इनकी रेशो की बात करें तो लीव्स में कितनी प्रेजेंट होती हैं, तो इनकी रेशो होती है वन रेशो टू।
ये वन रेशो टू जो है ये टोटली फिक्स नहीं है कि वन रेशो हम किसकी रखेंगे, टू किसकी रखेंगे, बट यहाँ पे मैं आपको बताना चाह रही हूँ कि वन जो है ये हम लोग रखते हैं बेसिकली किसकी, ये हम रखते हैं कैरोटिनॉइड की, और टू जो है ये हम रखते हैं किसकी, जेंथोफिल की। कुछ बुक्स के अंदर इसको रिवर्स भी दे रखा है, तो डोंट कंफ्यूज, आप रेशो लर्न करें, one ratio two, one is of carotenoid, two is of xanthophyll. उसके बाद नेक्स्ट इसके अंदर बात करें अगर हम लोग कि कैरोटिनॉइड्स जो होते हैं ये लाइट की जो विजिबल स्पेक्ट्रम है उस विजिबल स्पेक्ट्रम के अंदर कौन सी लाइट को बेसिकली यूज़ करते हैं, तो बेसिकली ये यूज़ करते हैं 450 टू 500 नैनोमीटर की जो सनलाइट की विजिबल स्पेक्ट्रम की जो लाइट है उसको ये बेसिकली यूज़ करते हैं, ठीक है। और इनका अगर हम लोग फंक्शन की बात करें तो मेन फंक्शन जो उनका होता है वो होता है किसके अंदर, फोटो ऑक्सीडेशन में, ठीक है। अब उसके बाद हमारा थर्ड हम लोग स्टडी करते हैं, जो थर्ड पॉइंट था हमारा वो क्या था बेसिकली, वो हम लोग हम लोगों का था फाइकोबिलियंस का, ठीक है। फाइकोबिलियंस जो होते हैं ये बेसिकली होते हैं हमारे वाटर सॉल्युबल क्लोरोफिल और कैरोटिनॉइड्स वाटर सॉल्युबल नहीं होते, हम ऑलरेडी स्टडी कर चुके हैं। तो ये होते हैं क्या हमारे वाटर सॉल्युबल, ठीक है। वाटर सॉल्युबल हैं और इनके दो पिगमेंट होते हैं, एक जो है रेड कलर को शो करता है, एक शो करता है अपना ब्लू कलर को। तो फर्स्ट जो रेड कलर के लिए आता है वो है फाइकोइथ्रिन, ठीक है, फाइकोइथ्रिन। तो हम लोग जो अपने आरबीसी सेल होते हैं उनको क्या बोलते हैं, एर्थ्रोसाइट्स बोलते हैं। तो इससे याद रखना कि फाइकोइथ्रिन जो है ये फाइकोबिलियंस के अंदर किसके लिए होता है, फॉर रेड कलर, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट हम लोग देखते हैं सेकंड, इसका जो सेकंड होता है वो अपना होता है फाइकोसाइनिन। फाइकोसाइनिन साइनाइड से इसको हम लोग थोड़ा सा रिजेंबल करते हैं, या आप लोग इसको जो है कॉपर के साथ कर सकते हैं। तो कॉपर का कलर कैसा होता है अपना, ब्लू। तो ये कौन सा कलर शो ऑफ करते हैं अपना, ब्लू कलर, यानी कि ब्लू पिगमेंट जो होता है इनके अंदर प्रेजेंट होता है। और बेसिकली ये प्रेजेंट कहाँ पे होते हैं, तो प्रेजेंट के लिए इनकी अगर हम लोग बात करें, प्रेजेंट होते हैं ये बेसिकली किसके अंदर हमारे, ब्लू ग्रीन एल्गी ठीक है, जिनको हम लोग साइनोबैक्टीरिया भी बोलते हैं, and in the red algae, ठीक है, उनके अंदर बेसिकली सबसे ज़्यादा प्रेजेंट होते हैं। सनलाइट की अगर बात करें कौन सा विजिबल स्पेक्ट्रम ये यूज़ करते हैं, तो ये यूज़ करते हैं 450 से लेकर 660 नैनोमीटर। ये इनका स्पेक्ट्रम है जो बेसिकली ये यूज़ करते हैं। I thought को आप, आप सबको क्लियर हो गया होगा सारे के सारे points. If not then see it again. उसके बाद नेक्स्ट है हमारा कि लोकेशन क्या होती है फोटोसिंथेटिक पिगमेंट की क्लोरोप्लास्ट के अंदर। ये तो हमें पता है कि क्लोरोप्लास्ट के अंदर जो है फोटोसिंथेटिक पिगमेंट है, but where are they located inside the chloroplast. तो ये दो फोटो सिस्टम है हमारे, P S one, P S two photo system है। तो ये दोनों जो फोटो सिस्टम है ये अलग-अलग हैं, किसके बेसिस के ऊपर होते हैं हमारे, ये लाइट स्पेक्ट्रम के ऊपर, ठीक है, लाइट स्पेक्ट्रम के अकॉर्डिंग है। पी एस वन जो होता है ये 700 को यूज़ करता है और फोटो सिस्टम सेकंड जो होता है ये 680 नैनोमीटर जो लाइट स्पेक्ट्रम है उसको यूज़ करता है, ठीक है। उसके बाद पी एस वन जो है ये लोकेटेड होता है बेसिकली रीजन जो है ग्रैना के और स्टोरमा के, जो अप्रेस रीजन है। अब इसमें देखिए यहाँ पे आपको ये इसमें दिखता है, इसमें क्लियर हो जाएगा आपको। ये देखिए ये रीज़न किसका हो गया हमारा पी एस वन का, ये हो गया पी एस, ये वाला हो जाएगा हमारा पी एस टू के लिए, ठीक है। यानी कि ये जो आउटर जो बाउंड्री लाइंस हैं हमारी, जो आउटर साइड में दिख रही हैं, वहाँ पे बेसिकली क्या होते हैं हमारे पी एस वन होता है, जो इंट्रीगल साइन है जो अंदर की तरफ है, ठीक है, जहाँ पे सिर्फ डिप्रेस्ड फॉर्म है इसका, ठीक है, उस एरिया को हम लोग किसका नाम देते हैं, फोटो सिस्टम टू कॉम्प्लेक्स का। ये देखिए यहाँ पर दिखा रखा है, ये है नॉन अप्रेस्ड यानी कि कर्विंग जो साइड है हमारी वो वाली, और ये वाली हमारे कौन सा होता है अप्रेस्ड रीजन जो एक्सपोज है बाहर की तरफ है, ठीक है, आप इससे इसको रिजेंबल कर सकते हैं। उसके बाद आता है कि एक कोर कॉम्प्लेक्स क्या है। ये जो पिगमेंट बने होते हैं हमारे, इन पिगमेंट्स के अंदर एक कोर कॉम्प्लेक्स प्रेजेंट होता है, ठीक है। तो कोर कॉम्प्लेक्स जो होता है वो है क्या, कोर कॉम्प्लेक्स जो है बेसिकली ये पॉलीपेप्टाइड चेन के फॉर्मेशन के अंदर 40 टू 60 क्लोरोफिल मॉलिक्यूल्स जो होते हैं ये प्रेजेंट होते हैं एक रिएक्टिंग सेंटर में। जैसे मान लो यहाँ पर ये आपको दिख रहा है तो ये क्लोरोफिल के जो पिगमेंट्स आपको दिख रहे हैं, ठीक है, this one, ये क्लोरोफिल के जो पिगमेंट्स हैं these are present inside it. यहाँ पे एक रिएक्शन सेंटर होगा, एक इलेक्ट्रॉन डोनर होगा और एक होगा इलेक्ट्रॉन एक्सेप्टर। तो ये सारी की सारी चीज़ें जो हैं ये कंपाइल करके ज्वाइन करके एक और स्ट्रक्चर बनाती हैं, जिसको हम लोग किसका नाम दे देते हैं, लाइट हार्वेस्टिंग कॉम्प्लेक्स, ठीक है। हार्वेस्ट करना मतलब बना रहे हैं, ठीक है। इसको L H C in short जो है हम लोग शो करते हैं और कई जगह पर इसको ए सी भी लिखा जाता है। यहाँ पे ए सी का मतलब होता है एंटीना कॉम्प्लेक्स का, ठीक है। तो एंटीना कॉम्प्लेक्स यहाँ पे शो करते हैं हम लोग कि डिफरेंट टाइप के सिस्टम कैसे जो है इसके अंदर वर्कआउट करते हैं। उसके बाद हम लोग नेक्स्ट देखते हैं about the absorption spectra. Photosystem one और फोटोसिस्टम टू, उसको हम लोग आगे स्टडी करेंगे। उससे पहले ये कुछ और इम्पोर्टेंट पॉइंट्स हैं, ये हम लोग इसके अंदर देख लेते हैं। फोटोसिस्टम वन और टू जो है ये बेसिकली जो हमारा कोर कॉम्प्लेक्स है, उसके अलावा जो एसेसरी पिगमेंट हैं वो किस तरीके से वर्कआउट करते हैं for the formation of a single molecule of the ATP, उन सब के बेसिस के ऊपर जो हम लोग इसको आगे स्टडी करेंगे। एब्जॉर्प्शन स्पेक्ट्रम जो है ये बेसिकली अगर आप ये ग्राफ देख रहे हैं तो इस ग्राफ के अंदर आपको क्लियरली विजिबल होगा कि एक तो हमने लोअर जो एक्सेस है हमारा Y axis, sorry X axis, उसके ऊपर हम लोगों ने ले रखी है वेवलेंथ। ये वेवलेंथ किसकी यूज़ कर रहे हैं हम लोग, सन लाइट की। उसके बाद यहाँ पर स्पेसिफिक एब्जॉर्प्शन है। एब्जॉर्प्शन का मतलब यहाँ पर है कि क्लोरोफिल के जो अलग-अलग कंटेंट है, या हम लोग बात करें हमारे फोटोसिंथेटिक जो पिगमेंट्स हैं, वो पिगमेंट कहाँ से किस पर्टिकुलर पॉइंट पर जाके सनलाइट को एब्जॉर्ब करते हैं और अपना रिएक्शन स्टार्ट करते हैं। जो अभी मैंने बताया आपको कोर कॉम्प्लेक्स के अंदर रिएक्शन सेंटर होता है हमारा, इलेक्ट्रॉन एक्सेप्टर भी होता है यानी कि इलेक्ट्रॉन डोनेटर भी है और इलेक्ट्रॉन एक्सेप्टर भी है। यहाँ पे ये दो पॉइंट हमने क्लियर किए थे कि एक एक्सेप्टर होता है, एक डोनेटर होता है और एक रिएक्शन सेंटर होता है। तो कहाँ पर वो वर्क चलता है वो हमारे यहाँ पे इसको हम लोग डिपिक्ट करते हैं, फाइंड आउट करते हैं, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट हम लोग देखते हैं इसके अंदर absorption spectrum definition. The amount of absorption of light at different wavelength, ये देखिए डिफरेंट वेवलेंथ पे जो लाइट एब्जॉर्ब हो रही है बाय इट्स ऑब्जेक्ट, जो भी ऑब्जेक्ट जिसको भी हम लोग स्टडी कर रहे हैं वो नाम दिया जाता है किसको, एब्जॉर्प्शन स्पेक्ट्रम का। आपका ये जो ग्राफ है ये इंपॉर्टेंट है एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू के अकॉर्डिंग। उसके बाद हम लोग नेक्स्ट देखते हैं एब्जॉर्प्शन स्पेक्ट्रम से ही रिलेटेड कि एब्जॉर्प्शन स्पेक्ट्रम जो है इसको क्लोरोफिल ए और क्लोरोफिल बी का जो हम लोगों ने स्टडी किया है ग्राफ, इसमें डिटरमाइन जब इन्होंने किया तो इन्होंने क्या फाइंड आउट किया कि मैक्सिमम जो लाइट है वो कहाँ की यूज़ हो रही है, ब्लू और रेड रीजन की। जो बैक्टीरिया क्लोरोफिल हम लोगों ने स्टडी किया था वो यूज़ कर रहा था ब्लू और वॉयलेट, और साथ में इंफ्रारेड रेज का जो रीज़न है वो उसकी तरफ थोड़ा सा डाइवर्ट होता है, ठीक है। आपको नेक्स्ट क्लिपिंग में मैं दिखाऊंगी, जो हमारी नेक्स्ट स्लाइड है उसमें आपको शो करूंगी मैं ये पूरा का पूरा डिफरेंट वेवलेंथ कैसे शो होती हैं। विजिबल जो स्पेक्ट्रम होता है ये होता है हमारा from three eighty to seven six seven sixty mu micron जो है इसकी एक्चुअल हम लेंथ लेते हैं, ठीक है। तो बेसिकली जो एक्चुअल रेट है फोटोसिंथेसिस का वो हम किसके अकॉर्डिंग लेते हैं कि कितनी ऑक्सीजन रिलीज़ हो रही है, ठीक है। और जितनी ऑक्सीजन रिलीज़ हुई है पर्टिकुलर कार्बन डाइऑक्साइड का अमाउंट यूज़ करके अलॉन्ग विद द क्लोरोफिल, ठीक है, वो हम किसका नाम देते हैं एक्शन स्पेक्ट्रम का, कि भाई वो एक्टिव हो गए, वर्कआउट कर रहे हैं किसके लिए, ऑक्सीजन को रिलीज़ करवाने के लिए, ठीक है। फोटोसिंथेसिस का जो प्रोसेस है वो सबसे ज़्यादा हमारा कहाँ पर चलता है, ब्लू रीजन में as compare to the red region. But सबसे इफेक्टिव जो वेवलेंथ है वो कहाँ पर होती है हमारी रेड रीजन में। तो इसका मतलब क्या हो जाएगा कि जो लॉस है एनर्जी का वो ब्लू रीजन में हमारा जो है टेक ओवर होना स्टार्ट हो जाता है। अब नेक्स्ट आता है एब्जॉर्प्शन स्पेक्ट्रम और एक्शन स्पेक्ट्रम के बीच में डिफरेंस क्या होता है। एब्जॉर्प्शन स्पेक्ट्रम के अंदर क्या हो जाएगा, it is amount of absorption of light. Light को एब्जॉर्ब किया है डिफरेंट वेवलेंथ में किसने, क्लोरोफिल्स ने, ठीक है, जो लीफ के अंदर प्रेजेंट है। एक्शन स्पेक्ट्रम के अंदर जो वेवलेंथ यहाँ पे यूज़ की है किसी भी पर्टिकुलर क्लोरोफिल पिगमेंट ने, उसको यूज़ करके उसने प्रोसेस जो किया है फोटोसिंथेसिस का for the evolution of oxygen molecule, उसको किसका नाम देते हैं हम लोग, एक्शन स्पेक्ट्रम का। इसके अंदर सिंगल एक्सपोजर होता है लाइट के अंदर, कितना वो एक पॉइंट पे एब्जॉर्ब कर सकता है। और एक्शन स्पेक्ट्रम जो होता है यहाँ पे जो वेवलेंथ होती है वो अलग-अलग पॉइंट पे हमारी डिटरमाइन हम लोग जो है वो करते हैं। ये देखिए हमारी इसके अंदर आपकी पूरी की पूरी वेवलेंथ का दिखा रखा है ये इलेक्ट्रोमैग्नेटिक स्पेक्ट्रम ऑफ लाइट के अंदर। इसमें सबसे पहले आप लोग देखें कि यहाँ पे रेडियो वेव्स है हमारी, then infrared rays and this minimal portion is of the visible wavelength जो हमारे लिए विजिबल है, then ultraviolet, X-rays and gamma rays and the cosmic rays. तो विजिबल लेंथ की जो हमारी टोटल लेंथ है वो हमारी स्टार्ट होती है 390 नैनोमीटर से लेकर 760 तक। 760 को अगर एक्सीड कर देते हैं तो हमारी इंफ्रारेड रेज आ जाती हैं, और 390 से कम अगर है, बिलो अगर जा रही तो वो हमारे आ जाएंगे अल्ट्रा वायलेट के लिए। तो ये हमें स्टडी नहीं करना, हमें मेन क्या देखना है हमारा विजिबल स्पेक्ट्रम। अब यहाँ पे देखिए जो पी एस वन है, पी एस टू है, ये दोनों के दोनों वर्कआउट करते हैं, एक करता है सेवन हंड्रेड पे, एक करता है सिक्स एटी नैनोमीटर पे, ठीक है। तो ये हमारा जो रीज़न है ये कहाँ पे जा रहा है, इस पर्टिकुलर एरिया के अंदर। अगर हम इसको बिल्कुल ही बाइफर्केट करके देखते हैं, माइन्यूट में करके देखते हैं, तो जो फोटोसिंथेसिस की एक्टिविटी है वो स्टार्ट इस पर्टिकुलर पॉइंट से, जो हमारा ब्लू पिगमेंट है यहाँ से स्टार्ट हो जाती है। Because कुछ पिगमेंट ऐसे हैं हमारे जो कैरोटिनॉइड्स वगैरह हम लोगों ने किए थे कि कैरोटिनॉइड्स से फाइकोबिलिन से वो 450 नैनोमीटर पे फोटोसिंथेसिस का प्रोसेस स्टार्ट कर देते हैं, ठीक है। और मैक्सिमम पीक कहाँ पे जाके हमारी स्टॉप होती है फिर, इट is stop approximately कहाँ पे जाएगी हमारी, ये 647 का रीज़न है। तो हम लोग मान के चलते हैं कि ये वाला जो रीज़न है लिटिल बिट ही कवर करता है, पूरा ये कवर अप इसको नहीं करता। तो ये रीजन किसका हो जाएगा हमारा, मैक्सिमम वर्कआउट रीजन, जहाँ पे क्लोरोफिल पिगमेंट जो है बहुत ज़्यादा एक्टिव होते हैं। अब यहाँ पे पॉइंट अपना आता है, हम लोगों ने पहले भी किया था कि रेड ड्रॉप इफेक्ट जो है इसमें किया था कि ये 680 नैनोमीटर की जो वेवलेंथ है उस रीजन पे जाके बहुत ज़्यादा जो है शार्प रिडक्शन होने लगता है, रेट ऑफ फोटोसिंथेसिस जो है वो रिड्यूस हो जाता है। इसको हमने किसका नाम दिया था, रेड ड्रॉप इफेक्ट का। तो अब आपको क्लियर हो गया होगा ये वाला पॉइंट कि देखिए यहाँ पे जो रेड रीजन है यहाँ पे जाके फोटोसिंथेसिस का रेट क्या हो रहा है, डिक्रीज होना स्टार्ट हो जाएगा, इसलिए हम लोग इसको किसका नाम देते हैं, रेड ड्रॉप का। उसके बाद नेक्स्ट आती है क्वांटम यील्ड क्या होती है, ठीक है। क्वांटम यील्ड का मतलब होता है कि कितने ऑक्सीजन जो है वो मॉलिक्यूल रिलीज़ हुए हैं, एक सिंगल मॉलिक्यूल जो हमारा यूज़ हुआ है, जिसको हम लोगों ने बोला कि क्वांटा ऑफ लाइट को यूज़ करके कितने मॉलिक्यूल्स वहाँ पे रिलीज़ हो रहे हैं वो इसके अंदर आ जाएगा, ठीक है। तो इसका जो ग्राफ हम लोगों ने कर चुके हैं हम लोग पहले भी, तो वो जो ग्राफ प्रिपेयर किया जाता है इसके अकॉर्डिंग उसके अंदर दो ही पॉइंट लिए जाते हैं, एब्जॉर्प्शन स्पेक्ट्रम और एक्शन स्पेक्ट्रम। मैक्सिमम ऑकरेंस कहाँ पे होगी, between blue and the violet region, वहाँ से स्टार्ट हो जाएगी और रेड के पास जाते जाते ये एरिया क्या हो जाएगा हमारा, मिनिमम हो जाएगा। उसके बाद नेक्स्ट है हमारे फोटोसिंथेटिक यूनिट। फोटोसिंथेटिक जो यूनिट होती है इसके अंदर फोटोकेमिकल रिएक्शन चलेंगे। फोटोकेमिकल रिएक्शन का मतलब कि जो हमारी लाइट एनर्जी है उसको केमिकल एनर्जी के अंदर कन्वर्ट करना। इसके लिए हमारे पास क्या होगा, एक फोटो सेंटर होगा जिसको हम लोगों ने किसका नाम दे रखा है, रिएक्शन सेंटर का, जिसके अंदर बेसिकली 200 मॉलिक्यूल्स जो हैं वो हार्वेस्टिंग कर रहे हैं, यानी कि प्रोसेसिंग करेंगे अपनी एक साथ एक पर्टिकुलर टाइम पे। और यहाँ पर दो अलग-अलग तरह की क्लोरोफिल की जो वेवलेंथ है उसके ऊपर वर्कआउट होती हैं और अलग-अलग दोनों की दोनों जो यूनिट होती हैं वो सेपरेटली वर्कआउट कर रही हैं। क्लोरोफिल एक ही मॉलिक्यूल से 700 और 680, ठीक है।
उसके बाद हम लोग मेन यहाँ पे देखते हैं, जो मैंने बताया था एल एच सी जो होता है हमारा प्रोटीन बेस्ड मॉलिक्यूल, ये हमारा प्रोटीन ये लाइट हार्वेस्टिंग कॉम्प्लेक्स आ जाएगा। ग्रीन प्लांट्स के अंदर अब ये जो हार्वेस्टिंग है ये अलग अलग फोटो सिस्टम से चलती है, जिसको हम लोग बोलेंगे photo system one and photo system two. Photo system one जो होता है ये कैरी करता है इलेक्ट्रॉन्स को, जो किस एरिया के अंदर थे हमारे, इस वाले नॉन एप्रेस्ड एरिया के अंदर, जो कि इस तरीके से आउटर रीजन में थे, उनको कैरी करता है। वहाँ से ये उनको कैरी करता हुआ कहाँ पर लेके जाता है, फोटो सिस्टम टू के पास, ठीक है। तो दोनों एक दूसरे के साथ हाथ में हाथ डाले हुए बोलें, या हम लोग बोल सकते हैं कि भाई एक साथ मिलके ये वर्क आउट करते हैं हमारे। तो पी एस वन जो होता है और पी एस टू, इनके अंदर थोड़ा सा हम लोग बोलते हैं कि ये एक दूसरे के साथ वर्कआउट करके तो चलते हैं, तो इनकी जो स्कीम बनती है वर्कआउट करने की, वो हमारा जो अल्फ़ाबेटिक ऑर्डर है, लास्ट अल्फ़ाबेट जो होता है उसके ऑर्डर के अकॉर्डिंग चलता है। यानी कि एक यहाँ से शुरू हो रही है फोटो सिस्टम, इलेक्ट्रॉन को पास करेगी, फिर आगे जाके उसको दूसरे के पास ट्रांसफ़र कर रही है। तो ये बन गया हमारा एक जेड स्ट्रक्चर। तो ये जो स्कीम होती है, इस स्कीम को किसका नाम दिया जाता है, जेड स्कीम का, ठीक है, जिसके थ्रू फोटोसिंथेसिस का प्रोसेस कवर अप होता है, जिसको हम लोग बोलते हैं नॉन साइक्लिक फोटोफॉस्फोराइलेशन, ठीक है, नॉन साइक्लिक फोटो फॉस्फोराइलेशन हम इसको जो है नाम देते हैं। जो साइक्लिक बनती है, साइक्लिक का मतलब कि एक मॉलिक्यूल से स्टार्ट हुआ और ट्रिगर करके इसके ऊपर ही ख़त्म हो जाए, ठीक है। तो ये फोटोसिंथेसिस के दो पाथवे होते हैं, फोटोकेमिकल पाथवे होता है एक अपना, और एक होता है बायो सिंथेटिक पाथवे। तो होप आप लोगों ने जो मैंने आज साइकिल्स भेजी थी आप लोगों ने ड्रॉ कर ली होंगी। तो बेटर होगा कि नेक्स्ट वीडियो जब हम लोग स्टार्ट करें अपनी, तो वो साइकिल्स जो हैं आप लोग अपनी नोटबुक ज़रा सामने रख के बैठे उनको, तो आपको वीडियो समझने में भी और साइकिल्स को समझने में भी बहुत हेल्प मिलेगी। तो meet you in the next video, till then bye.